Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. This is this is the continuation video on capital budgeting estimation. आज हम इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे कि कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन के जो कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन है वो किस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। तो वन में हम एक क्वेश्चन लेंगे एंड uh, मैंने ये जो क्वेश्चन मैंने पिकअप किए हैं ये मैंने किसी एक बुक से नहीं ली है, मैंने तीन चार बुक से लिए हैं। And uh, these questions are basically starting from the very basic and uh, will end up to very advanced level. So let's start with the very first question. देखिए क्वेश्चन के लिए आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है। और मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं कैपिटल बजटिंग एस्टीमेशन। मतलब क्या है, यहाँ पर कंपनी ने अब तक यहाँ पर कुछ ऐसा डिसीजन नहीं लिया है कि हम नई मशीनरी परचेस करेंगे या पुराने मशीन बेच देंगे, ठीक है। ऑल्दो आपको लैंग्वेज से लगेगा बट एक्चुअल में है नहीं, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना यहाँ पर। चलिए क्या लिखा है फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए, the cost of plant rupees six lakh, it has an estimated life of five years after which it would be disposed of, scrap value nil. Profit before depreciation, interest and taxes is estimated to be two lakh fifty thousand per annum. Find out the yearly cash flow of the plant given the tax rate forty percent. देखिए हमें कॉस्ट ऑफ प्लांट गिवन है छः लाख रुपए की, जिसकी लाइफ ईयर कितनी है पाँच साल, और पाँच साल बाद उसकी वैल्यू नील हो जाएगी। वो मशीनरी जो है यानी कि जो प्लांट है वो हर साल जो प्रॉफिट कमा के दे रही है वो कितना दे रही है ढाई लाख रुपए, जो कि बिफोर डेप्रिसिएशन, इंटरेस्ट और टैक्स है। और गवर्नमेंट को हमें टैक्स देना है चालीस परसेंट के हिसाब से। और अब हमें जो ईयरली जो है कैश निकालना है कि कितना इनफ्लो आउटफ्लो हो रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पहले देखिए यहाँ पर लिखोगे कि इनिशियल कैश आउटफ्लो। सबसे पहले हम देखिए क्या लिखते हैं, that is purchase price of plant, जो कि आपको गिवन दैट इज सिक्स लाख, ठीक है। देखिए अगर आप ऊपर देखें यहाँ पर जो हमने ऊपर जो फॉर्म बनाया था, परचेज प्राइस ऑफ प्लांट है, इंस्टॉलेशन देखिए क्यों कोई गिवन नहीं है, स्क्रैप वैल्यू कुछ भी गिवन नहीं है, पुराने मशीन के बारे में कुछ बात नहीं करी, तो जब पुरानी मशीन बेची नहीं तो उस पर ना कोई कैपिटल गेन हुआ ना कैपिटल लॉस हुआ, तो टैक्स देंगे नहीं। इस और इस क्वेश्चन में वर्किंग कैपिटल की कोई बात नहीं करी, यानी कि अब हमारा सिंपल आंसर ये आ गया, यानी कि इनिशियल आउटफ्लो कितना हुआ दैट इज रुपीज़ सिक्स लाख, और कुछ आपको करना ही नहीं है, यानी कि यही आपका जो है आंसर आ गया इनिशियल कैश आउटफ्लो का, right. Now coming to the substantial कैश इनफ्लो, यानी कि हर साल ये कंपनी, ये जो प्लांट है वो कितना प्रॉफिट जनरेट करके देगी, ठीक है। सो देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, वो हर साल हमें क्या दे रही है, ढाई लाख रुपए दे रही है। अब ढाई लाख वो क्या था, profit before depreciation and tax कितना है, ढाई लाख रुपए है, ठीक है। लेकिन हमें गवर्नमेंट को टैक्स पे करना है तो हमें सारे एक्सपेंसेस माइनस करेंगे और हमें कुछ गिवन नहीं है, एक ही टाइप का कोई कॉस्ट गिवन है, दैट इज कॉल्ड डेप्रिसिएशन, तो हम माइनस करेंगे। तो देखिए डेप्रिसिएशन आपको कैसे निकालना है, सिंपली है। देखिए डेप्रिसिएशन, देखिए मशीनरी कितनी खरीदी थी, छः लाख की, पाँच साल उसकी लाइफ है, पाँच साल बाद उसकी वैल्यू कितनी है, निल डिवाइडेड बाय फाइव, यानी कि हर साल वो कितनी वैल्यू से डेप्रिशिएट हो रही है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो डेप्रिसिएशन क्या हुआ आपका, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। सो यहाँ पर हम माइनस कर देंगे, अमाउंट कितना बचा आपके हाथ में, that is one lakh thirty thousand. अच्छा ये क्या है, that is profit after depreciation but before tax. अब हम क्या करेंगे, टैक्स पे करेंगे, tax payable at the rate, tax rate कितना था, दैट इज फोर्टी परसेंट, तो फोर्टी परसेंट के हिसाब से जो है टैक्स पे कर देंगे, यानी कि ये अमाउंट आपका रहेगा that is seventy eight thousand, sorry sorry fifty two thousand, less करने के बाद क्या बचेगा, दैट इज सेवेंटी एट थाउजेंड। ये क्या आपके पास, that is profit after depreciation and tax. But अब हमें क्या करना है, डेप्रिसिएशन ऐड बैक करना है, क्योंकि आपका क्या है, नॉन कैश आइटम है। वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड हमने ऐड कर दिया, अमाउंट क्या आपके पास one lakh ninety eight thousand, that is profit before depreciation but after tax. That is ये प्लांट जो है आपको हर साल one lakh ninety eight thousand का प्रॉफिट जनरेट करके देगी, ठीक है। तो ये क्या आपका कैश इनफ्लो, ठीक है। <clears throat> अब देखिए बात करते हैं टर्मिनल की, terminal cash inflow. Terminal cash inflow देखिए कितना आएगा, देखिए एट द एंड हमें देखना है प्लांट का हम स्क्रैप, स्क्रैप निकाल रहे हैं, तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, स्क्रैप वैल्यू ऑफ प्लांट कितनी है, नील।
अब जब नील में बेचा है तो कुछ है ही नहीं, वैसे भी ना ही कोई उसकी बुक वैल्यू है, कुछ भी नहीं है, वर्किंग कैपिटल भी नहीं है, तो बस यही आंसर हुआ आपका, ठीक है। तो देखिए वेरी सिंपल है, आपको वो कंसेप्ट देखिए वो क्लियर होना चाहिए, ठीक है। देखिए आपको जो मेन कन्फ्यूजन होगी वो क्या होगी, एक तो ये ये एक तो डेप्रिसिएशन में और एक आपको निकालने में होगी कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस में। देखिए डेप्रिसिएशन हमने माइनस क्यों करा, क्योंकि ये नॉन कैश आइटम है, सॉरी क्योंकि हमें गवर्नमेंट को टैक्स पे करना है इसलिए हमने डेप्रिसिएशन माइनस करा। ऐड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये नॉन कैश आइटम है। बस सीधी सी बात है, देखिए अगर आपने डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया, अब उसके बाद देखोगे कि आपके आपके पॉकेट में तो ज़्यादा पैसे बचे होंगे, तो वो कैसे ज़्यादा बचे होंगे, जब आप डेप्रिसिएशन, क्योंकि आपने डेप्रिसिएशन पे करा नहीं किसी को, तो आपके पॉकेट में ज़्यादा पैसे होंगे, ठीक है। तो इसलिए हमने मैच करने के लिए अगर डेप्रिसिएशन को ऐड कर दिया। Alright, so this is the first question. Now moving to question number two. RMS Limited is evaluating a capital budgeting proposal for which relevant figures are as follows. Cost of the plant 15 lakh, installation cost 5 5000, economic life 7 years, profit before depreciation and tax 2 lakh 50,000, scrap value for 50,000, tax rate 40%. Calculate yearly cash flows. देखिए जब भी ले ऐसे देखा ना ईयरली कैश फ्लो, यानी कि आपको सब कुछ निकालना है, इनिशियल भी, सब्सटेंशियल भी, टर्मिनल भी, आपको सब निकालना है, तो कंफ्यूज मत होना इसमें आप। तो वन बाय वन देखिए, देखिए यहाँ पर पहले बात करते हैं इनिशियल की। तो इनिशियल में देखिए क्या क्या आएगा आपका, कॉस्ट ऑफ द प्लांट आपका आएगा फिफ्टीन लाख, इनिशियल आएगा, ठीक है। और पुरानी मशीन को हमने कुछ बेचा नहीं, पुराना मशीन कुछ बात करी नहीं, वर्किंग कैपिटल भी नहीं आया, तो इनिशियल कैश आउटफ्लो कितना होगा, fifteen lakh plus five thousand, answer आएगा आपके पास, इजी है। देखिए इसको स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। इनिशियल कैश आउटफ्लो, तो पहले आपको क्या लिखना है, that is purchase price of plant amounting rupees 15 lakh, add installation cost 5000, total amount 15 lakh 5000. That's it. Now moving to substantial cash inflow.
यानी कि हर साल ये प्लांट आपको कितना प्रॉफिट जनरेट करके देगा। तो, तो ये क्या गिवन आपको, आपको गिवन है profit before depreciation and tax, यानी कि डेप्रिसिएशन माइनस करने से पहले और गवर्नमेंट को टैक्स देने से पहले आपको कितने गिवन है, 2,50,000। Profit before depreciation and tax amounting rupees 2,50,000। So पहले हम क्या करेंगे, गवर्नमेंट को टैक्स देने से पहले डेप्रिसिएशन को लेस करेंगे। डेप्रिसिएशन देखिए कितना गिवन है आपको, गिवन नहीं, हमें कैलकुलेट करना है। कैसे करेंगे देखिए, सिंपल है। आपने मशीनरी परचेस करी फिफ्टीन लाख फाइव थाउजेंड की इंक्लूडिंग इंस्टॉलेशन कॉस्ट। इसकी जो स्क्रैप वैल्यू कितनी है, 50,000 है। लाइफ ईयर कितनी है, 7, S L M method use कर रहे हैं। सो बस fifteen lakh five thousand minus fifty thousand divide by seven, amount आपका क्या, that is two lakh seven thousand eight hundred and fifty seven. ये आपका डेप्रिसिएशन हो गया। सो इसको हम करेंगे माइनस करेंगे two lakh seven thousand eight hundred and fifty seven, ये लेस हो गया। अब जो प्रॉफिट आया आफ्टर डेप्रिसिएशन वो कितना आया, 42,143। Profit after depreciation before tax. Less करेंगे यहाँ पर टैक्स पेबल, टैक्स रेट कितना है, that is amount, that is 40%। मैं अमाउंट लेस करके लिख रहा हूँ, that is 25,286। ये क्या आपके पास profit after depreciation and tax. अब इसमें हम क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन ऐड बैक करेंगे, सेम अमाउंट है, that is two lakh seven thousand eight hundred and fifty seven add back करेंगे। आपके पास जो फिगर आई है that is two lakh thirty three thousand one forty three profit before depreciation after tax. तो हर साल आपको जो ये प्लांट इतना अमा-, अमाउंट आपको जनरेट करके दे रही है। Now coming to the last part, that is terminal cash inflow.
लास्ट में क्या कर रहे हो भाई, मशीनरी को बेच रहे हैं। मशीनरी की बेचने की इसकी वैल्यू कितनी है, स्क्रैप वैल्यू कितनी है, फिफ्टी थाउजेंड लिखा था ना, देखिए फिफ्टी थाउजेंड बेच रहे हैं। बट इसकी आज की जो है इसकी अगर देखा जाए तो इसकी आज की बुक वैल्यू कितनी है। देखिए जब भी एस एल एम मेथड निकालेंगे तो देखिए ये आएगा ही नहीं आपका। That means ना तो आपका क्या, ना तो कैपिटल गेन हुआ ना लॉस हुआ। क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी आपने यहाँ पर माइनस करके इसको एडजस्ट कर लिया। अगर यहाँ माइनस नहीं होता तो फिर तो कुछ ना कुछ तो कैपिटल गेन कैपिटल लॉस होता, बट चूंकि आपने इसको माइनस कर दिया तो यहाँ पर आपका ना तो एडजस्ट वो आपका ना तो कोई कैपिटल गेन हुआ ना ही लॉस हुआ, ठीक है। तो बस टर्मिनल कैश इनफ्लो कितना होगा आपका, फिफ्टी थाउजेंड, एंड यहाँ पर कोई वर्किंग कैपिटल भी नहीं है, तो this is the final answer. Alright.